इतिहास के सबसे बड़े और खतरनाक जानवर जो पिल्थवी पे राज किया करते थे जिन मेंसे आज कुछ पिल्थवी पे मौजूद है आईए जानते हैं ऐसे जानवरों के बारे में जिनें देखने के बाद आप अहरान रह जाएंगे हमारी धल्ती बहुत ही विचित्र है लेकिन उससे भी कई गुना विचित्र है यहाँ पाए जाने वाले जानवर इन जानवरों में से कुछ का आकार तो इतना छोटा है कि आपके हतेली में भी समा जाए वहीं दूसरी तरफ कुछ आकार में इतने बड़े और खतरनाक हैं जो इनसान को एक जटके में खतम कर सकते हैं इनसानों से पहले पिर्थी पर कुछ बेहदी विचाल जानवर रहते थे जिन में से कुछ तो अभी भी धल्ती पर मौजूद है तो आज हम आपको दस ऐसे बड़े और कतरनाक जानवरों के बारे में बताएंगे नमबर एक वेल सार्क जब भी दुनिया में सबसे बड़े जानवरों की बात होती है तो उसमें वेल सार्क का नाम जरूर आता है ये दुनिया की सबसे बड़ी मचली है इसका साइन्टिफिक नाम राइन को डॉन टाइप्स है जो बहुत ही दीरे चले वाली फिस है क्योंकि इसका बजन वाकी बेल्स के मुकाबले काफी जादा है इसकी लंबाई के बारे में बात करें तो इसकी लंबाई 45 फिट और बजन 18 12,000 किलोग्राम होता है इन में से कुछ मचली तो 1500 साल तक जीवित रहती है नमबर टू टाइटेन वबुवा पाइथन और अनकॉंडा को सबसे बड़े सापू में गिना जाता है ये दोनों टाइटेन वबुवा के सामने कुछ भी नहीं है इनकी लंबाई 42 फिट और बजन 1200 किलोग्राम होता है माना जाता है कि ये ब्यानक साप साउथ अमेरिका की जंगलों में 6 करोड साल पहले पाई जाते थे ये बिना जहर वाला साप था जो अपने सिकार को अपने पूँच से लपीट कर मार देते थे जैसा आपने अनकॉंडा मूवी में देखा होगा सन 2000 में पहली बार इसका कंकाल कोलंबिया की कोईला की ख़दान में पाया गया ये एक मातर ऐसा साप था जो डाइनासोर जैसे जानवरों को मारने की ताकत रखता था नमबर थिरी करोनोसोरस ये दुनिया का सबसे बड़ा पीलोसोरस था ये चोटी गल्दन वाला पीलोसोरस था जिसकी लंबाई 32 पिट और बजन 11,000 किलोगराम होता था माना जाता है कि ये 15 करोड साल पहले ये समद्र पर राज करता था क्योंकि ये एक मासाहारी जानवर था जो सामने आने वाली चीज़ को बिलकुल भी नहीं छोड़ता था हाली में रिसर्चर को इसका एक दात मिला है जिसका साइज 30 सेंटिमीटर तक है इसका नाम क्रोणोसोरस ग्रीक बोड के नाम पर रखा गया है नमबर 4 मेगलाडॉन इस कौंखार मचली के बारे में जादतर लोग पहले से ही जानते होंगे क्योंकि होली बुड में इसके उपर 2018 में मूवी बन चुकी है मेगलाडॉन को दुनिया की सबसे बड़ी सार्क होने का टाइटल मिल रखा है इसके नाम का मतलब गिरिक में बड़े दात होता है और इससे आप समझ गए होंगे की इसका मूँ और जबड़ा कितना बड़ा होता होगा इसकी लंबाई 60 फिट और बजन 70,000 किलोगराम होता था ये मचली अपना पेट डॉल्फिन, बेल और चोटी सार्क को खा कर बढ़ती थी वैसे तो ये एक करोड साल पहले बिलिप्त हो गई थी पर कुछ लोगों का मानना है कि ये अभी भी समझर की गहराईयों में जिन्दा हो सकती है इस्पाइनोसॉरस को 1993 की फर्ष्ट जुरासिक पार्क मूवी में दिखाया गया था इस्पाइनोसॉरस का ये नाम उसके बाहर निकले स्पाइनल वॉन की बज़े से दिया गया है ये दुनिया के सबसे बड़े मासाहारी डाइनोसॉर थे जो 60 फुट लंबे और इसका बज़न 75-100 किलोग्राम होता था इतना बड़ा साइज होने के बावर जूद है सारक और छोटे मूटे जानवरों को खाते थे इसके अबसे सनर्थ अफरीका के कुछ हस्तानों में पाए गए हैं जिससे ये माना जाता है की इसका राज नौल्थ अफरीका के आसपास के इलाकों में ज़या था बात करें इसके बिलुप्त होने की तो चार कुरोड साल पहले ये पूरी तरह से समाप्त हो गए थे नमबर छह सौर को सूचस इसके जवड़ों में इतनी ताकत थी ये किसी को अपने दातों से फाड़ने की ताकत रखता था इस विसालकाय मगरमच का नाम सौर को सूचस था इसको अब तक का सबसे बड़ा और सबसे खतरनाक मगरमच होने का टाइटल भी दिया जाता है इस खुंकार जानवर की लंबाई 40 पिट और बजन 9000 किलोग्राम तक होता था और ये अफ्रीका के बुष पहली फेंट से भी जादा है जियोलोजिस्ट के मताविक 10 करोड साल पहले दर्टी से बिलुप्त हो गए थे पहली बार इसके बारे में सन 1950 में पता चला जब फ्रेंच जियोलोजिस्ट अलवर्स फॉलिस्ट को साहरा रिगिस्तान में इसकी सरीर के कुछ अफसेस मिले इसके मुह में 130 नुकेले दाथ थे जिनकी वज़े से यह आसानी से छोटे और मीडियम साइज के डाइनोसोर को मार गिराता था यह सुनकर आप भी समझ गए होंगे की यह अपने समय की कितनी खतरनाग पर जाती रही होगी इस जानवर को धरती का सबसे बड़ा ही नहीं वलकि समसे लंबा होने का टाइटल भी मिल रखा है इसकी हाइट 22 फुट और बजन एक लाग किलोग्राम होता है इसके अंडे का साइज धाई किलो तक होता है और अंडे से निकलने के बाद यह महज चालिस साल में एक लाग किलोग्राम तक हो जाते हैं नमबर आठ दा बिलू बेल बिलू बेल जानवरों की लिस्ट में सबसे उपर है आखरिये विसाल कायो इतना सांदार है वर्तमान में इसे सबसे बड़े जानवर की अपादी मिल रखी है बिलू बेल का बजन एक लाग साट किलोग्राम तक हो सकता है और इसकी लंबाई सोब फुट तक होती है एक हटा-कटा हाती भी इसकी जीव का मुकावला नहीं कर सकता इसकी तैरने की स्पीड 30 किलो मीटर परती घंटा है यह बहुत चौकानी बाली बात है चौकि इतने बड़े साइज के साथ एलिना भी बहुत मुश्किल होता है नमबर नौ क्वेंट जाल कोटलस क्वेंट जाल कोटलस की आज में उड़ने वाला सबसे बड़ा जीव है साथ अफरिका में यह उड़ने वाला विशाल जानवर एक हवाई जाज के जितना लंबा है जो आज से 72 मिलिन साल पहले इस पर थीपर हुआ कलता था इसकी लंबाई 32 फिट और यह अपने पंकों को 45 फिट तक फैला सकता है और यह 70 से 80 मिल पढ़ती घंटे की रफतार से उड़ सकता है और यह खाने के मामले में पूरी तरह से मासा हारी है जो अपनी लंबी चौंस से समुद्र से मचलियों को लिकाल कर खाता रहता है नमबर 10 लाइगर लाइगर हाल ही में इंसानों द्वारा बनाई गई हाइबिरिड पर जाती है जिसे नर लोयन और मादा टाइगर के मेल से तयार किया गया है नहीं पर जाती होने के बिज़े से अभी इनकी संख्या बहुत कम है लेकिन वहीं जब आकार की बात आती है तो लाइगर अपने माता पिता को ही पीछे छोड़ देता है अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक चैनल को सस्क्राइब करें थैंक्यू सो बोचिंग वीडियो धन्यवाद